हेलो बच्चों, कैसे उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। भाई 100% सिलेक्शन तो मुझे दिलवा के रहना है, चाहे कुछ भी हो। मेरे डियर स्टूडेंट जो मेहनत कर रहे हैं ईमानदारी से, 100% मिलेगा सिलेक्शन। एक एक क्वेश्चन आज भी मैं चुनकर लेकर आया हूँ, पर पता नहीं क्यों कहीं ना कहीं कोई कंजूसी जरूर है, पता नहीं किस चीज में है, वो तो आप लोग समझते होंगे। लाइक में शायद हो सकती है कुछ कंजूसी है या सब्सक्राइब में, वो आप लोग देख लेना। पर चलिए शुरू करते हैं ये वाली क्लास। एक एक क्वेश्चन वो है जो बार बार पेपर में आता है और 100% सिलेक्शन के लिए भाई आपको सीखने पड़ेंगे, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। दूसरा, जब आप लोग क्लास अटेंड करते हो तो उस क्लास में अपने पास पेन कॉपी रखा करो, क्योंकि जो भी आपका शॉर्ट मेथड आता है, यानी कि जिससे क्वेश्चन आप बहुत आसानी से जल्दी सोल्व कर सकते हो, उसको नोट कर लिया करो। तो चलिए शुरू करते हैं। Best of luck. Comment box में बता देना कौन कौन से आंसर आपको आते थे। क्वेश्चन नंबर वन है आपका कि प्रथम चार विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। जब भी आपको लगातार विषम संख्याओं का औसत पूछा जाए तो आपको क्या करना है, अगर यहाँ पे चार विषम संख्याओं का औसत पूछा है तो वो चार ही होगा, जितनी विषम संख्याओं का औसत पूछते हैं उतना ही उसका औसत हो जाता है। अब यहीं पे दूसरा क्वेश्चन है, प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत क्या है। देखो अगर विषम संख्याओं का पूछता है तो वही रहता है, और अगर आपसे प्रथम पांच या छह जितनी भी विषम सम संख्याओं का औसत पूछेगा, यानी कि इवन नंबर का, तो अगर यहाँ पे पांच का पूछा है तो आपको पांच में एक प्लस कर देना है, यानी कि छह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों? अगर आपको प्रथम एन विषम संख्याओं का औसत पूछता है तो वो एन ही होगा, यानी कि जितनी संख्या वही औसत होगा। और अगर आपको प्रथम एन संख्याओं का औसत पूछता है तो वो आपका एन प्लस वन हो जाएगा, जितनी भी संख्याओं का औसत पूछेगा उसमें एक जोड़ देना। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, तीस आदमी किसी कार्य को करते हैं साठ दिन में, तो अगर बीस आदमी उसी कार्य को कितने दिन में करेंगे, हमें ये बताना है। तो बच्चे यहाँ पे आप ध्यान रखना, अगर आपको बताना कितने दिन में करेंगे, दिन आपको निकालना है तो आपको क्या करना होगा, तीस आदमी काम को साठ दिन में करते हैं तो काम बराबर होता है आदमी गुणा समय, यानी कि थ्री इंटू सिक्सटी कर दीजिएगा, डिवाइड बाय, अगर पूछ रहा है बीस आदमी कितने दिन में करेंगे, बीस से आपको डिवाइड कर देना है, यानी कि आदमी गुणा दिन डिवाइड बाय आदमी। हल करेंगे बीस या साठ, तीस या नब्बे, तो बच्चे बीस आदमी नब्बे दिन में काम को करेंगे। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर। यहीं पर अगर आपको ये पूछ लेता कि भाई तीस आदमी किसी काम को साठ दिन में करते हैं तो बताओ दस दिन में करने के लिए कितने आदमी लगेंगे, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना था, इनकी गुणा और डिवाइड बाय हम टेन करेंगे तो आदमियों की संख्या आएगी। मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि वर्क बराबर क्या होता है, मैन इंटू डे होते हैं और काम हमेशा बराबर रहता है, तो हम ये कह सकते हैं M one into D one is equal to M two into D two. M one M two क्या है आपका, देखो पहले आदमी तीस है तो ये आपका एम वन हो गया, दूसरा आपका क्या हो गया डी वन, फिर आपका एम टू हो गया बीस आदमी, और एम डी टू हमसे पूछ रहा है तो बस यही हमने वैल्यू रखी और इसी से हमारा ये आंसर आया। एम वन डी वन कितना हो गया तीस इंटू साठ is equal to बीस इंटू डी टू हमें निकालना था कितने दिन में करेगा। तो बच्चे आपको अब यहाँ से पूरा कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि अगर आपसे डी टू पूछा जा रहा है तो जितने आदमी दिए गए उससे डिवाइड करेंगे, और अगर आपसे एम टू पूछा है तब आपका M one into D one divide by आपका डी टू हो जाएगा। क्लियर है? अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंसेप्ट वाइज बात करेंगे ताकि कोई दिक्कत ही ना हो बच्चे पेपर में आपको। अगला प्रश्न है आपका, एक व्यक्ति ने पुरानी साइकिल चार सौ पचास रुपए में खरीदी और उसकी मरम्मत पर पचास रुपए और खर्च किए। यदि पुरानी साइकिल उसने छह सौ रुपए में बेच दी तो उसको कितना लाभ प्रतिशत हुआ हमें ये बताना है। देखो सबसे पहले उसने साइकिल खरीदी है, इसका कॉस्ट प्राइस है। साइकिल कितने में खरीदी? चार सौ पचास रुपए की। कॉस्ट प्राइस हो गया यहाँ पे हमारा चार सौ पचास रुपए, लेकिन उसने पचास रुपए और खर्च किए। तो अगर हम सामान को खरीद रहे हैं और उसके ऊपर और खर्च कर रहे हैं तो वो भी हमारा क्रय मूल्य में ही जुड़ जाता है, उसको मिलाकर टोटल क्रय मूल्य हो जाएगा हमारा चार सौ प्लस पचास इज इक्वल टू पाँच सौ। तो पाँच सौ रुपये हमारा जो है क्रय मूल्य हो गया कॉस्ट प्राइस, और फिर बेचा कितने में उसने? छह सौ रुपये में, सेलिंग प्राइस हो गया छह सौ रुपये। अब आप यहाँ पे देख लीजिए, आपने कम का खरीदा और ज्यादा का बेच रहे हो, यानी कि आपका जो कॉस्ट प्राइस है वो छोटा है सेलिंग प्राइस से। और ऐसी कंडीशन में जब हम चीजों को सस्ता खरीदते हैं और महँगा बेचते हैं तो हमें हो जाता है प्रॉफिट, और वो प्रॉफिट बराबर होता है selling price minus cost price के बराबर में। तो सेलिंग प्राइस छह सौ रुपये का हमने सामान बेचा, जबकि केवल पांच सौ रुपये हमने उसको खरीद लिया था, तो हमें यहाँ पे सौ रुपये का हो गया है प्रॉफिट। हमसे पूछ रहा है कि लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो बच्चे लाभ प्रतिशत बराबर होता है हमारा profit percentage is equal to होता है लाभ बटे में क्रय मूल्य और इंटू में हंड्रेड। लाभ आपका सौ है, क्रय मूल्य हमारा पांच सौ रुपये और इंटू में आपको हंड्रेड करना है। सोल्व करेंगे बच्चे, सौ पंजे पांच सौ और पांच सौ से सौ कटेगा बीस बार, तो बच्चे हमारा बीस प्रतिशत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर। यहाँ पर जो आपको याद रखने वाली चीज है इस क्वेश्चन में, वो ये ध्यान रखना, हम सामान को जितने में खरीदेंगे और उसके ऊपर जो भी हमारा खर्च होगा, वो चाहे हमारे उसको मरम्मत कराने में हुआ हो या फिर उसको वहां से घर तक लाने के लिए हमने कुछ किराया दिया हो, वो सारा का सारा जो चार्ज होता है वो हमारा क्रय मूल्य में ही जुड़ता है। और सबको जुड़ने के बाद ही जो हमारी जेब से टोटल खर्च हुआ वो हमारा कुल क्रय मूल्य माना जाता है, और हम जो बेचते हैं वो हमारा विक्रय मूल्य। इन दोनों का अंतर ही हमारा लाभ या हानि होता है। अगर क्रय मूल्य कम है और विक्रय मूल्य ज्यादा है तो ऐसी कंडीशन में लाभ होगा। यहीं पर अगर हमारा क्रय मूल्य कम हो जाए, ज्यादा हो जाए, विक्रय मूल्य कम हो जाए तो हानि हो जाएगी। जैसे कि अगला प्रश्न आप देख रहे हो यहाँ पर, इसमें क्या पूछा गया है, इस प्रश्न में हमसे कहा गया है कि एक कार को चार लाख एक कार को पैंतालीस हजार में बेचने पर दस प्रतिशत की हानि होती है, कार का क्रय मूल्य बताओ क्या होगा। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या है, हमें यहाँ पर बेचने पर कहा गया है, और जब हमसे बेचने पर कहा गया है तो इसमें हमें सेलिंग प्राइस दिया है, विक्रय मूल्य, जो कि कितना है पैंतालीस हजार रुपए, और हानि हो गई, इसको लॉस परसेंटेज हो गया कितना दस परसेंट का। पूछ रहा है इसका क्रय मूल्य क्या होगा। तो जब बच्चे आपको विक्रय मूल्य और हानि प्रतिशत दिए जाए और आपको पूछ पर आपका क्रय मूल्य बराबर होता है बच्चे सौ divide by hundred minus loss percentage, अगर आपका लॉस है तो माइनस करेंगे और प्रॉफिट होता है तो प्लस करते, और इनटू में सेलिंग प्राइस जितने में हमने सामान को बेचा, तो आपका हंड्रेड अपॉन सौ माइनस लॉस प्रतिशत कितना है दस, तो इंटू नब्बे और इंटू में सेलिंग प्राइस पैंतालीस हजार। इसको हम सोल्व करेंगे बच्चे, जीरो से जीरो हमारा कैंसिल हो गया और नौ पंजे पैंतालीस, ये हमारा हो गया पांच हजार, five into ten is equal to fifty thousand. तो टोटल जो हमारा क्रय मूल्य होगा वो हमारा पचास हजार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखो, इस वाले सवाल में और इसमें क्या है, देखो इसमें भी सामान को बेचा है, लेकिन पहले वाले क्वेश्चन में हमें हुई थी हानि और इस वाले क्वेश्चन में हुआ है लाभ, दोनों सवाल हैं सेम ही, तो मैंने आपको दोनों रखे हैं यहाँ पे।
अब इसमें बच्चे हमें एक पुस्तक को बहत्तर रुपए में बेचकर, यानी कि सेलिंग प्राइस कितना हो गया, सेवेंटी टू रुपीज हुआ, और बीस परसेंट का लाभ होता है। यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज कितना आपका बीस परसेंट है। पूछ रहा है वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, सेम फॉर्मूला रहेगा, क्रय मूल्य बराबर सौ डिवाइड बाय, अगर हमें लाभ हो रहा है, पहले वाले में हानि था तो माइनस किया था, अगर लाभ है तो सौ प्लस प्रॉफिट परसेंटेज लगाओगे और इनटू में जो भी आपका सेलिंग प्राइस है, तो सौ डिवाइड बाय प्रॉफिट परसेंटेज कितना है बीस, तो आपका हो जाएगा एक सौ बीस इंटू में सेवेंटी टू, क्योंकि हमारा जो विक्रय मूल्य है वो बहत्तर रुपए है। जीरो से जीरो आप कैंसिल कर दो और बारह छिक बहत्तर कितना हुआ दस इंटू छह बराबर में साठ रुपए। तो टोटल जो आपका क्रय मूल्य होगा वो साठ रुपए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर। ठीक है, बस ध्यान रखना है, भूलना नहीं है कि अगर आपको सेलिंग प्राइस दिया गया है, लॉस परसेंटेज दिया गया है और आपको क्रय मूल्य पूछा है, तो क्रय मूल्य बराबर आपको लगाना है सौ डिवाइड बाय सौ माइनस लॉस परसेंटेज इंटू में सेलिंग प्राइस। और अगर प्रॉफिट परसेंटेज दिया हुआ है तो क्रय मूल्य पूछा और एसपी, तो ये नोट कर लो, अपनी कॉपी पेन उठा के तो रख ही रखा होगा। अगला सवाल है आपका साधारण ब्याज से कितने समय में आठ सौ रुपए का ब्याज चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से एक सौ साठ हो जाएगा। ये हमें मूलधन दिया गया हमारा, ये क्या है हमारा मूलधन है, ये हमारी दर प्रतिशत है आर, और एक सौ साठ जो है ये ब्याज है सिंपल इंटरेस्ट। और आपको पूछा कितने समय में, समय हमें ज्ञात करना है, तो समय बराबर क्या होता है बच्चे, साधारण ब्याज गुणा सौ डिवाइड बाय मूलधन गुणा दर। यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट कितना है एक सौ साठ रुपए है साधारण ब्याज, इंटू में सौ करेंगे, और हमारा मूलधन कितना है आठ सौ इंटू में दर, दर है हमारी है चार प्रतिशत। इसको हल कर देंगे बच्चे, दोनों जीरो से दोनों जीरो चली गई, आठ दूनी सोलह कितना हो गया बीस, और चार पंजे बीस, तो टोटल जो टाइम लगेगा वो हमें पांच वर्ष लगने वाला है। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर। इसी ही सूत्र से हम लोग कभी-कभी हमें समय दे देगा तो मूलधन गायब कर देगा, और मूल कभी-कभी समय और मूलधन दोनों देगा तो दर गायब कर लेगा। तो बस आपको ध्यान रखना है, फॉर्मूला यही रहेगा। अगर आपको मूलधन निकालना है तो आपका वही रहेगा साधारण ब्याज इंटू सौ। बस ये जो मूलधन है ये समय की जगह चला जाएगा और समय मूलधन के पास आ जाएगा, इतना सा इसमें बदलाव होगा। और अगर दर निकालना है तो मुझे बताओ दर का फॉर्मूला क्या बनेगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, ये भी आपका अच्छा सवाल है, प्रतिशत से हर साल वो पूछ लेता है हम लोगों से। क्वेश्चन है कि तीन सौ का नब्बे प्रतिशत प्लस नब्बे का तीस प्रतिशत कितना होगा। देखो जब भी हम किसी संख्या की प्रतिशत वैल्यू निकालते हैं, जैसे तीन सौ का नब्बे प्रतिशत निकालना है तो आपको क्या करना है, तीन सौ का मतलब गुणा और नब्बे प्रतिशत है तो नब्बे और डिवाइड बाय हंड्रेड, फिर उसके बाद प्लस करना है, फिर कह रहा है नब्बे का तीस प्रतिशत निकालो, तो इसी तरीके से आप नब्बे गुणा तीस और डिवाइड बाय हंड्रेड, जब भी प्रतिशत हटाते हैं तो सौ जरूर लगता है, इससे सौ से तीन सौ कटेगा तीन बार और सौ से ये दोनों जीरो यहाँ पर चली जाएगी। नौ तिया कितना हो गया सत्ताईस, दो सौ सत्तर और नौ तिया आपका हो गया सत्ताईस। दोनों संख्याओं को प्लस करेंगे प्लस करने पर हमें मिलेगा सात और सात दो नौ और दो, कितना हो गया दो सौ सत्तानवे, ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर। अब ये वाला सवाल है, यहाँ पर भी बच्चे बहुत सारे गलती कर देते हैं क्योंकि इसको लंबे तरीके से करते हैं, लंबे से नहीं करना। आपका सवाल है कि सत्रह सही, क्या है सवाल आपका, सत्रह सही एक बट्टे सोलह को दशमलव में बदलो। तो आपको क्या करना है, पूरी संख्या को वो नहीं करना कि सोलह के सत्रह से गुणा करो फिर वन प्लस करो फिर बदलो, नहीं, आपको क्या करना है, सत्रह रहने दो, एक बट्टे सोलह को बदल लो। कैसे, देखो ये वाला ऊपर वाला है अंश और नीचे वाला है हर। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, बड़ी संख्या को छोटे से गुणा करने, बड़ी छोटी का कोई मतलब नहीं, हमेशा ऊपर वाली संख्या न्यूमरेटर अंश को हर से भाग करते हैं। तो हमने एक को भाग करना है किससे, सोलह से। अब भाई सोलह से भाग करेंगे एक को पाड़ा तो नहीं चलेगा, एक दशमलव लगा दी, एक जीरो लगा लिया, अब भी तो छोटा है, फिर एक जीरो लगा के एक जीरो हमने उतार ली। अब सोलह छिक्कम कितना हो गया, छियानवे, माइनस करें दस में छह गया चार और आपका नौ में से नौ गया जीरो, वो आ लिया जीरो, सोलह दूनी कितना हो गया बत्तीस, चालीस में से बत्तीस गए आठ, फिर जीरो और सोलह पंजे हो गया अस्सी। कितना आया भाग करके जीरो दशमलव जीरो छह दो पांच। अब ये सत्रह कहाँ गया भाई? अब ये जो दशमलव से पहले जो ये जो भी हमारा सही वाली संख्या होगी, जैसे यहाँ सत्रह था तो उसको दशमलव से पहले लगा देना है और बाकी का जो आया वो उसके पीछे रखना है, सिक्स टू फाइव। तो आपका उत्तर हो जाएगा सत्रह दशमलव जीरो छह दो पांच, ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, ये वाला भी अच्छा सवाल है, हर बार पता नहीं क्यों पेपर में वो दे रहा है, बच्चों को कंफ्यूज करना चाहता है, लेकिन बच्चे तो पहले ही स्मार्ट है। प्रश्न में कहा है कि चार सौ पिचासी फोर पॉइंट तीन को अगर भाग करता है तीन दशमलव तीन से तो उसको मिलता है एक चार सात एक। अब ये कह रहा कि अगर अब ये अड़तालीस दशमलव पांच चार तीन को भाग करता है तैंतीस से तो कितना उत्तर आना चाहिए। तो बच्चे पहले इसको ध्यान दो सवाल को, यहां पर क्या है, पीछे से एक के बाद दशमलव है और यहां पर भी एक अंक के बाद दशमलव, दशमलव से दशमलव कट सकता है। यानी कि जब हम पूरी पूरी संख्याओं को भाग करते हैं तो भाग करने पर मिलता है मुझे ये। अब इस वाली संख्या में देखो कहीं पर भी दशमलव नहीं है और दूसरी बार में संख्या तो सेम है, भाग करके यानी कि उत्तर तो सेम ही आएगा एक चार सात एक, लेकिन दशमलव कहाँ लगेगी ये बात हमें डिसाइड करनी है। अब क्योंकि देखो दशमलव से दशमलव यहाँ पे कैंसिल हो चुका था, नहीं है दशमलव, अब यहाँ पे पूरी पूरी संख्या है। अब यहाँ पे कितने के बाद दशमलव लगा इसने, तीन के बाद, तो अगर यहाँ पे तीन के बाद दशमलव है तो उत्तर में भी हमारे तीन के बाद दशमलव आनी चाहिए, तो उत्तर हो जाएगा एक दशमलव चार सात एक, ऑप्शन नंबर एक दशमलव चार सात एक वन जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर बच्चे? अगला प्रश्न देखना, अगला प्रश्न है आपका तीन सैकड़ा, तीन सैकड़ा का मतलब हो गया बच्चा तीन सौ, नौ दहाई का मतलब हो गया नब्बे, और इकाई इसमें नहीं है तो इकाई की जगह लगा दो जीरो, और प्लस पांच हजारवा। अब आपको मैं बताऊं, देखो जब आपका इकाई दहाई सैकड़ा चलता है, फिर इकाई दहाई सैकड़ा ऐसे चलता है, उसके बाद हजारवा से पहले, हजारवा से पहले आता है दसवां नहीं है, उससे पहले आता है सौवा वो भी नहीं है, और हजारवें पर क्या है, पांच है। तो आपका उत्तर आ जाएगा तीन सौ नब्बे दशमलव जीरो जीरो पाँच, तीन सौ नब्बे दशमलव जीरो जीरो पाँच, ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर है। ध्यान रखना कि कोई भी संख्या अगर हम दशमलव की लिखते हैं तो दशमलव का जो पहला स्थान होता है वो दसवें का होता है, दूसरा स्थान जो होता है वो सौवें का होता है, और तीसरा स्थान जो है हजारवें का होता है, और चौथा स्थान हमारा दस हजारवें का होता है। और इधर की तरफ जब हम चलते हैं वो इकाई का, दहाई का, सैकड़े का, हजार का इस तरह होता है। तो तीन सैकड़ा नौ दहाई, इकाई तो है ही नहीं, तो तीन सौ नब्बे हो गया। और फिर हमारा दसवां गायब है, सौवां गायब है, सीधा हजारवा, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच आपका उत्तर आ जाएगा। क्लियर बच्चे? अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न में क्या है कि दो संख्याओं का गुणनफल है तेईस बटे पचास और एक संख्या है छियालीस बटे पचास, तो दूसरी क्या होगी? तो बच्चे जब आपसे पूछा जाए दूसरी संख्या क्या होगी, नोट कर लो कॉपी पेन से, तो आपको क्या करना है, जो भी आपको गुणनफल दिया जाएगा इस गुणनफल को भाग कर देना पहली संख्या से, जो भी या दी गई संख्या उससे भाग कर देना। तो आपको दिया है तेईस बटे पचास जो है वो गुणनफल है, एक संख्या इससे भाग करेंगे कितना, छियालीस बटे पचास से। और आपको पता है ना जब हम भाग करते हैं क्या करना होता है, तेईस बटा पचास इस भाग को बदल देते हैं गुणा में और इसको उल्टा कर देते हैं, नीचे वाले अंश को हर और हर को अंश, यानी कि पचास बटे में छियालीस हो जाएगा। पचास से पचास गया और तेईस ही कम तेईस और तेईस दूनी छियालीस, कितना बचा एक बटा दो। ऑप्शन नंबर आपका थ्री जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर बच्चे? कमेंट बॉक्स में बताओ भाई ये वाले क्वेश्चन समझ में आए कि नहीं। बीन बीन के एक अच्छे से क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आता हूँ, क्योंकि मुझे हर बच्चे के चेहरे पर मुस्कुराहट चाहिए सिलेक्शन वाली। जितने रिजल्ट आएगा कमेंट में होना चाहिए कि हाँ सर मेरा सिलेक्शन हो गया है। Thank you so much. तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास अच्छी लगी होगी और कंजूसी तो नहीं करोगे, पूरी पूरी उम्मीद है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।